राजस्थान के भीलवाड़ा में गुरुवार को पटाखा चलाने को लेकर के दो गुट आपस में भिड़ गए, जिसके बाद शहर में सांप्रदायिक तनाव फैल गया। दोनों ओर से लगातार पत्थरबाजी की गई। इस बीच चाकूबाजी की भी घटना निकल करके सामने आई है। स्थानीय पार्षद पति समेत तीन लोग चाकू लगने से घायल हो गए हैं। वहीं गुस्साई भीड़ दूसरे समुदाय के इलाके में जब घुसने लगी तो पुलिस ने रोका, जिसके बाद पथराव शुरू हो गई। वाहनों में आग लगा दी गई। काफी देर तक अराजकता का माहौल बना रहा। कई बार दोनों गुट आमने सामने आ गए, जिसे लेकर के पुलिस के पसीने छूटते नजर आए। दरअसल ये पूरा मामला भीलवाड़ा के भीमगंज थाना इलाके का है, जहां पर गुरुवार की रात पटाखा चलाने के विरोध में एक समुदाय के लोग इकट्ठा होकर आए। उन्होंने पटाखा चलाने से मना किया। इस पर चाय की दुकान चलाने वाले पार्षद पति से उनकी कहा सुनी हो गई, जिसके बाद गाली गलौज के बाद मारपीट होने लगी। दोनों तरफ से लोग इकट्ठा होने लगे। एक गुट से चाकू के हमले में पार्षद पति समेत तीन लोग घायल हो गए।
दुकान पे मैं और आनंद शर्मा और एक दो जने पटाखे छोड़ रहे थे, तो अचानक चालीस पचास जनों की भीड़ आई और हमारे पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। तो उसमें हमारा को अचानक समझ में नहीं आया क्या हुआ। एक जने ने बहुत बड़ा चाकू निकाला और मेरे मारने लगा, तो मैंने उस पर हाथ पे हाथ से पकड़ लिया और मेरे पेट में भी चोट आई है और आनंद के आई थी और मेरी दुकान पे भी हमला किया और तोड़फोड़ और एक हवाई फायरिंग भी हुई है, एकदम वो आवाज आई थी।
दरअसल भीलवाड़ा नगर परिषद की पार्षद मंजू देवी के पति देवेंद्र हाडा की चाय की दुकान है, जहां से इस पूरे घटना की शुरुआत हुई। चाय की दुकान पर कहा सुनी होने के बाद बड़ी संख्या में हिंदूवादी संगठनों के लोग इकट्ठा हो गए। वह दूसरे समुदाय के मोहल्ले में घुसने लगे। पुलिस ने जब उन्हें रोका तो उन्होंने पथराव करना शुरू कर दिया, जिसके बाद अचानक भीड़ हिंसक हो गई और तोड़फोड़ आगजनी पर उतारू हो गई। हिंदूवादी संगठनों के लोगों ने तीन वाहनों में आग लगा दी। दूसरे समुदाय के लोग भी इकट्ठा हो गए और दोनों गुट आमने सामने आ गए। काफी देर तक अफरा तफरी का माहौल बना रहा। इस पूरे मामले पर भीलवाड़ा के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक पारस जैन ने बताया कि चाकू मारने वाले एक आरोपी को हिरासत में लिया गया है और आगजनी और तोड़फोड़ करने वालों की पहचान की जा रही है, जिसके बाद उन पर कार्रवाई की जाएगी।
जी सर। भीमगंज थाने के सामने जो मोहल्ला है वहाँ पे एक चाय की दुकान है हाडा जी की, देवेंद्र हाडा जी की। उनकी किसी समुदाय विशेष के लोगों से कोई कहासुनी हुई और उसमें फिर जो उनके चाकू मार दिया और चाकू जो मारने वालों में से जो लोग हैं उनमें से एक आदमी को हमने उठा लिया है और बाकी के लोगों को आइडेंटिफाइड करके और टीम लगा करके उठा रहे हैं। अभी इन लोगों से बातचीत करके समझाइश की है, अभी फिलहाल मौके पर शांति है।
पत्थरबाजी और आगजनी जैसी सूचना भी मिली।
बिल्कुल पथराव हुआ है, पथराव करने वाले सारे लोगों को आइडेंटिफाइड करके उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे।